हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज मैंने अपने सिंपल से पॉट्स को नया लुक दिया हुआ है। चलिए मैं आपको बताती हूँ ये मैंने किस तरीके से बनाए हुए हैं। ये है मेरे पास एक छोटा सा सेरेमिक पॉट जिस पर लगा हुआ है मनी प्लांट। ये काफ़ी सिंपल है, इसको थोड़ा सा मैं डेकोरेट करके आपको दिखाऊंगी। ये इस तरीके के छोटे छोटे बीड्स हैं, मैं इनके पीछे गम लगा के इन्हें इस पर चिपका दूंगी। तो इसमें आप कुछ भी डेकोरेशन करें ये काफ़ी अच्छा लगता है। आप इसमें आपके पास बीड्स ना हो तो आप छोटे छोटे पेंट से राउंड से बना सकते हैं, या फिर इसकी जगह आपके पास घर पर कोई वेस्ट बिंदियाँ पड़ी हों तो आप वो बिंदी भी इसमें लगा सकते हैं, या बटन्स हों वो भी इनमें लगा सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छे लगते हैं। ये देखिए, ये सिंपल सा पॉट सिर्फ इनको चिपकाने से काफ़ी सुंदर लगने लगा है।
पॉट तो हमारा डेकोरेट हो गया है। अब इसे हैंग करने के लिए अब मैं इसकी डोरी तैयार करूंगी। इसके लिए ली मैंने है ये, जिसे हम सूतली बोलते हैं, वो वाली डोरी। इसके मैंने छः पीस किए हुए हैं और हमें इसके जितने भी हम इसके बड़े छोटे जितने भी हम इसको बनाएं, हमें इसको बिल्कुल बराबर रखना पड़ता है। आप इसको छः की जगह पे आठ भी ले सकते हैं। ये मैंने छः डोरियाँ ली हैं और छः को मैं अब ऊपर से इसमें ऐसे टाइट से एक गांठ लगा दूंगी। सूतली की जगह पे आप वाइट कलर का जो डोरी आती है उसको भी लगा सकते हैं, उस पर भी ये काफ़ी खूबसूरत लगता है। लेकिन अभी लॉकडाउन की वजह से घर पे कुछ है सामान मार्केट से हम ला नहीं सकते हैं और जो है हम उससे ही बनाएंगे। ये देखिए, हम इस तरह से इसमें नीचे से एक नॉट लगा लेंगे। अब हमें जो मैंने ये छः डोरियाँ थी इनको दो दो पार्ट में अलग अलग कर देना है। दो एक तरफ, दो एक तरफ, दो एक तरफ करके मैं इन्हें रख लूँगी। और अब इसके बीच पे जहाँ पर मैंने नॉट लगाई है ठीक उसके सेंटर में मैं पॉट रख के इसके नीचे की गोलाई नापूंगी कि ये कितना है और उस हिसाब से इस पर नॉट लगेगी। ये मैंने नाप लिया, ये यहाँ पे आ रहा है तो मैं यहाँ पे जहाँ पर मैंने उंगली रखी है वहाँ पे एक नॉट लगा लूँगी। इस जगह पे मैं एक नॉट लगाऊंगी। अगर हम इसे इस तरीके से नाप के बनाते हैं तो हमारा पॉट हिलता डुलता नहीं है, बिल्कुल उसमें फिक्स रहता है। इस तरीके से इसमें सिंपली not लगानी है। हमने जो दो दो डोरियाँ एक साथ रखी है उन तीनों में हमने सेम not लगानी है और उनकी बिल्कुल हाइट हमें बिल्कुल सेम करनी है। हम इन तीनों को नाप लेंगे कि इनकी लंबाई बिल्कुल बराबर है या नहीं। अगर हम इन्हें ऊपर नीचे करते हैं तो हमारा पॉट जब हम इसको हैंग करेंगे तो वो टेढ़ा होने लगेगा। इस तरीके से मैं तीनों पे अच्छे से गांठ लगा लूँगी। गांठ आप अच्छे से टाइट से लगा सकते हैं। अगर आपके पास माला के गुदे या कोई भी बीड्स हों आप उनको भी इन नॉट्स के ऊपर फंसा सकते हैं, उससे भी ये काफ़ी खूबसूरत लगता है। ये इस तरीके से मैंने तीनों में बराबर से ये गांठ बांध ली है। अगर आपकी गांठ ऊपर नीचे हो जाए तो आप उसे बाद में भी फिक्स कर सकते हैं।
ये देखिए, अब ये तीनों गांठें बच चुकी हैं। अब हमें इसे अच्छे से ज़मीन में इस तरीके से लेटा के दो दो डोरियों का ग्रुप बना के हमें एक जाल जैसा बुनना है। जो ये दो दो डोरियों का ग्रुप बना है, हमें इन्हें अब एक दूसरे से अटैच करना है। जैसे इस डोरी का इस दूसरी वाली डोरी से फिक्स करेंगे और जो दूसरी वाली डोरी का है उसको इस डोरी से। इस तरीके से ये जाल जैसा बन जाएगा और जो किनारे की दो डोरियाँ हैं उन्हें दोनों किनारों से हम इस तरीके से इसमें वैसे ही जैसे हमने पहले गांठ लगाई थी उसी तरीके से गांठ लगा लेंगे। इसमें हम गांठ अपने पॉट के हिसाब से लगाते हैं। अगर हमारी पॉट की हाइट छोटी है तो हम जो दो गांठों की दूरी होती है वो बिल्कुल कम गैप में करेंगे और अगर बड़ा पॉट है तो गांठ हम थोड़ा सा ऊपर लगा लेंगे। इस तरीके से मैं तीनों में इस तरीके से गांठ बाँध लूँगी, जिससे ये एक जाल की तरह बन जाता है। जिस तरीके से मैंने छः डोरियाँ ली हैं, आप उस तरीके से आठ डोरियाँ भी ले सकते हैं। उससे ये चार डोरियों वाला अच्छा सा हैंगिंग प्लांटर बन जाएगा। ये मैंने छः ली हैं तो इसमें तीन डोरियाँ बनेंगी। ये देखिए, ये इस तरीके से एक जाल जैसा बन जाता है और इसके अंदर हमारा पॉट अच्छे से फिक्स हो जाता है। इसी तरीके से क्रॉस क्रॉस करते हुए हम एक दो गांठ और ऊपर लगा लें तो हमारा उसमें बड़ा पॉट भी आसानी से आ जाता है। अब ये देखिए, मैं इसके बिल्कुल सेंटर में इस पॉट को इस तरीके से डालूँगी और ये इस पर अच्छे से फिक्स हो जाएगा।
ये हमारा अब तैयार हो चुका है। अब मैं इसमें अच्छे से इस पॉट को फिक्स कर लूँगी। इसमें इसको एक बार फिक्स करने के बाद इसमें इसका गिरने का कोई डर नहीं रहता, ये आराम से इसमें फिक्स हो जाता है।
ये देखिए, ये इसमें हैंग करा हुआ काफ़ी खूबसूरत लगता है। पॉट हैंग करे हुए ज़्यादा अच्छे लगते हैं। ये देखिए, अब मैं इसमें इसको, क्योंकि ये ब्राउन करके सूत ली है, इसको थोड़ा सा डेकोरेट करने के लिए मेरे पास पड़े हैं ये छोटी छोटी ये पॉम पॉम है जो डेकोरेशन के काम पे आते हैं। इस तरीके के ये हम अपने हाथ से भी बना सकते हैं, ये काफ़ी इजीली बन जाते हैं। इसे मैं सिंपल सी जो ये डोरियाँ हैं ऊपर को, इनमें ऐसे नॉट लगा लूँगी और इनमें इनको सिंपली बाँध लूँगी। इनकी जगह पे आप अगर बड़े वाले बीड्स हैं जो मोटी वाली होती हैं उनको भी लगा सकते हैं, वो भी इनमें काफ़ी अच्छी लगती हैं। ये इस तरीके से इसमें सिंपली बाँध लूँगी तो ये थोड़ा सा और ज़्यादा अच्छा लगेगा। ये देखिए, ये मैंने इसमें लगा दिए हैं और अब हम इसमें सबसे ऊपर इसमें एक वैसी ही नॉट बाँध लेंगे।
नॉट हमें बिल्कुल टाइट से बांधनी है और लास्ट में हम ऊपर से उसे कैंची से कट कर लेंगे। आप ऊपर से भी कोई बीड्स या कोई कलरफुल धागे से उसे डेकोरेट कर सकते हैं।
जो ये डेकोरेशन के लिए पॉम पॉम बनाए हैं, ये काफ़ी इजीली बन जाते हैं। इसके लिए हमें एक ऊन का धागा या कोई भी आपके पास धागा हो वो लेना होता है और उसे हाथ में इस तरीके से रोल कर लें और जो लास्ट का जो धागा बचता है उसे किनारे से इस तरीके से फंसा के बस अच्छे उसको टाइटली बाँध लें। गांठ हमको बिल्कुल टाइट लगानी है जिससे ये ढीला ना हो। इसको अच्छे से टाइट करके बांधने के बाद हम इसे कैंची की मदद से कट कर लेंगे। ये देखिए, ये काफ़ी आसानी से बन जाता है। इसको आप बड़ा छोटा कितना भी बनाना चाहते हैं उस हिसाब से धागे की लंबाई रखें। अगर आप बिल्कुल छोटे से बनाने चाहते हैं तो छोटी-छोटी धागे को लें तो उससे इतना ही छोटा बन जाता है। तो इस तरीके से इसे बांध सकते हैं आप, अगर आपके पास डेकोरेशन का कोई सामान नहीं हो तो। ये देखिए, ये मेरा बन चुका है। अब मैं आपको अपना दूसरा पॉट दिखाती हूँ जो मैंने बनाया हुआ था। ये मैंने बनाए हुए थे दो दिन पहले। ये पॉट पेपर टॉवल के पॉट है। इनका वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाला हुआ है कि मैंने कैसे लगाए थे। इस वाले को मैंने इसमें थोड़ा सा वही स्टोन लगा के डेकोरेट कर दिया है और इसके अंदर लगाया है मैंने मनी प्लांट और ये भी मैंने उसी तरीके से हैंग किया हुआ है। ये देखिए, इसमें भी मैंने उसी तरीके से डेकोरेशन कर रखा है जो काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। आप अगर ऑनलाइन अमेजॉन या फ्लिपकार्ट में इस तरह के हैंगिंग प्लांटर देखें तो आपको वो फिफ-, फाइव या सिक्स हंड्रेड के समथिंग मिलेंगे। लेकिन अगर आप घर में इन्हें बना सकते हैं तो आप काफ़ी इजीली और लो बजट में इन्हें आराम से बना सकते हैं। ये देखिए, उसी तरीके से मैं आपको ये दूसरा वाला हैंग करके दिखाऊंगी। ये देखिए, ये भी काफ़ी सुंदर लग रहा है। आप सिंपली इन्हें किसी कील पे या कहीं पे भी आप इन्हें हैंग कर सकते हैं और ये आपके ड्राइंग रूम को सुंदर बनाने के लिए काफ़ी अच्छे हैं। आप इन्हें इंडोर आउटडोर कहीं भी हैंग कर सकते हैं। ये देखिए, आप ज़रूर बताइएगा कमेंट करके कि ये आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए thank you.